नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. हम आए हुए हैं डकबंगला। बहुत से जगहों पर पानी लगने की वजह से लोग दुर्गा पूजा में शामिल नहीं हो पा रहे हैं बहुत से जगहों पर। तो हम हमने ये कोशिश किया है कि हम आपको अपने चैनल के माध्यम से पूरे पटना की सैर कराएं और दुर्गा पूजा में होने वाले जो भी विधि विधान हैं, साथ ही पूरे पंडाल की और माता दुर्गा की मूर्ति की दर्शन कराएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं डकबंगला में बने पूजा पंडाल को। हम आए हुए हैं डकबंगला में और यहाँ पर चैतन्य देवियों की भव्य झांकी का प्रदर्शन होने वाला है और शायद उसी की भीड़ यहाँ पर मौजूद है। हम यहाँ से लोगों से पूछते हैं कि यहाँ पर किस चीज़ की इतनी भीड़ लगी हुई है, किस चीज़ की भीड़ है, रुका हुआ है।
यहाँ पे कुछ झांकियाँ दिखाई जाएगी, उस चीज़ के लिए यहाँ पे भीड़ लगी हुई है।
और बारिश के बाद भी इतना माहौल अच्छा दिख रहा है कि नहीं आपको?
हाँ, माहौल तो अभी बहुत अच्छा है, मगर मगर हम लोग दुआ करते हैं कि राजेंद्र नगर में जो भी कंकड़बाग में जल जमाव हुई है सब वो बेहतर स्थिति हो जाए, पहले जैसा ही हो, उधर के भी लोग हर्ष उल्लास से दुर्गा पूजा मनाए, यही दुआ करते हैं।
कुछ कमी है कि नहीं? चलिए ठीक है, आप सर बताइएगा।
यहाँ पर चैतन्य जी का झांकी होने जा रहा है और बाढ़ के बावजूद भी हम लोग बिहारी हैं, कितना भी जिस माहौल में भी हम लोग खुश हैं।
ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे डकबंगला के पंडाल की तरफ। ये झांकी स्तर था और ये देखिए पंडाल है डकबंगला का मौजूदा। इस साल का थीम कुछ अलग, हर सालों की तुलना में इस साल का जो थीम है वो कुछ अलग है। और पूरे पटना के जो पंडाल का जो आकर्षण का केंद्र होता है वो डकबंगला का पंडाल होता है। दुर्गा पूजा में यहाँ की जो चकाचौंध है वो अन्य जगहों से थोड़ी ज़्यादा दिखती है और लोगों की भीड़ भी आप देख रहे होंगे कि इसी वजह से यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। ये बाकरगंज जाने का मुख्य मार्ग है। हम चलेंगे अंदर बाकरगंज और वहाँ की देवी माँ का दर्शन करते हैं।
ये बाकरगंज का दुर्गा माँ का प्रतिमा है। ये हम बोर्डिंग रोड चौराहा की तरफ पहुंच चुके हैं। ये रास्ते में हैं हम, आपको जल्द ही दिखाएंगे वहाँ के पंडाल और देवी माँ की मूर्ति को। आप अगर आप यहाँ नहीं आ पाए हैं और पटना में मौजूद अन्य किसी भी स्थल पर अगर आप नहीं जा पाए हैं इस दुर्गा पूजा में, तो आप देखते रहिए Bihari news, वो आपको हर स्थान के पंडाल और दुर्गा माँ का दर्शन कराएगा। यह है बोरिंग रोड चौराहा और यहाँ पर
ये माता जी का भव्य रूप में माँ विराजमान है। इतनी बड़ी मूर्ति, स्थापित मूर्ति, अस्थायी मूर्ति पूरे बिहार में नहीं है। दुर्गा माता जी का मंदिर बगल में वो शंकर भगवान, बजरंग, पार्वती जी, गौरी पार्वती जी हैं।
हमारे जितने भी भक्त हैं उनसे अनुरोध है कि प्रसाद ग्रहण करने के बाद जूठन को रोड पे न फेंकें।
ये
हमारे जितने भी भक्त हैं उनसे अनुरोध है कि प्रसाद ग्रहण करने के बाद जूठन को रोड पे न फेंकें, डस्टबिन में डालें। स्वच्छता के साथ हम भी हैं, आप मेरे साथ चलिए।
बहुत पुराना, ये बहुत पुराना प्राचीन हमारे लोग के यहाँ कुआं है।
बार बार मैं अनुरोध कर रहा हूँ कि प्रसाद ग्रहण करने के बाद जूठन को रोड पे न फेंकें, डस्टबिन में डालें।
ये कुआं बहुत पुरानी है, ये कभी नहीं खाली होती। कुआं में हमेशा पानी रहता है, कितना कुछ हो जाए पानी हमारा मंदिर में पूरा रहता है।
हमारे जितने भी भक्त हैं जो प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं उनसे अनुरोध है कि जूठन को रोड पे न फेंकें,
अच्छा, इसमें ये हमेशा भरा रहता है, कभी खाली नहीं हुआ।
हाँ, हमेशा भरा रहता है, कभी खाली नहीं होता है।
स्वच्छता के साथ चले।
तो ये थे लाली जी जो यहाँ के सचिव हैं, जो इन्होंने पूरे मंदिर का हमें दर्शन कराया और आप सबको भी कराया। तो आगे हम बढ़ेंगे और पटना के और भी जगहों का हम लेंगे, माता का दर्शन करेंगे और आपको कराएंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए Bihari news. मैं राजमोहन तिवारी, धन्यवाद।